हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका हेल्थ इन ब्यूटी स्टेशन में तो आज जो प्रोड़क्ट में रिव्यू करने वाली हूँ वह है औरी फ्लेम का कलर बॉक्स फांडेशन सो यह फांडेशन एक स्मॉल ट्यूब में आता है जो की वाइट कलर की ट्यूब है और इसके उ पीस सो यह जो प्रोड़क्ट है यह एवरीडे ग्रेट वाल्यू की रेंज में आता है इसका मतलब है इसकी जो प्राइज है अब इसके बाद चेंज नहीं होगी आपको सेम प्राइज में यह प्रोड़क्ट किसी भी महने में मिल जाएगा यह थ्री डिफरेंट शेड्स मे यह थोड़ा सा डीपर कॉंपलेक्शन के लिए आता है तो इसमें शेड्स की अच्छी वराइटी है इसका टेक्स्चर में अब आपको दिखाती हूँ इसका टेक्स्चर क्रीमी है और इसकी कंसिस्टेंसी मीडियम है और यह एजिली एब्सॉब हो जाता है स्कीन में तो यह एक नाच्रल ग्लो देता है स्कीन के उपर और मीडियम कवरेज देता है और यह मॉस्चराइजिंग है तो इससे आपके स्कीन में अच्छा सा मॉस्चराइजिंग इफेक्ट भी आता है नॉर्मल टू ड्राय स्कीन लोगों के लिए यह बहुत सूट होने वाला है क्योंकि आपको अलग से मॉस्चराइजर लगाने की जुरूरत नहीं होगी और एक ही प्रोड़क्त में आपको मॉस्चराइजर और फाउंडेशन का इफेक्ट मिर जाएगा वेरी ओईली स्कीन के लिए यह फाउंडेशन थोड़ा सा स्टिकी हो सकता है लेकिन आप अगर इसको कॉंपक्ट पाउडर या सेटिंग पाउडर से सेट करोगे तो एक अच्छा परफेक्ट मैट लूक यह फाउंडेशन आपको दे देगा यह फाउंडेशन की स्टेइंग पाउडर 3-4 अवर्स तक है यह लाइट वेट फाउंडेशन है इसका जो कवरेज है यह मीडियम कवरेज है अगर आपको डाक स्पॉट्स हो या आकने के मार्क्स हो तो आपको कंसीलर लगाना पड़ेगा इसके नीचे एक ड्रॉबैक जा रहे हो धूप में तो आपको संस्क्रीन लगाना पड़ेगा इसके नीचे तो क्विक रिव्यू कलर बॉक्स फाउंडेशन का मेरे साइड से यह है तो यह पाकेजिन जो है ट्रावल फ्रेंडली है आप इजिली इसको आपके हैंड बैग में क्यारी कर सकते हो इसका जो क लगाने की जरुरत में पड़ती इसको यूज करने के बाद नॉर्मल टू ड्राय स्किन के लिए तो यह बहुत अच्छा सूट होगा ओली स्किन के लिए आप कॉम्पैक्ट से इसको सेट कर सकते हो तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा तो ओवराल मुझे यह फाउंडे वीडियो आप अपके फ्रेंड्स साथ भी शेयर करें थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग